अपके पास लेकिन इस बीच ये भी बताएं कि सुशांत के लिए सुशांत की मौत के करीब 70 दन बार जाँच आसान नहीं होगी और इसलिए सीबियाई की जाँच पांच मुख्य बिंदूओं पड़ने की है उन सवालों तक आज तक की टीम भी पहुंची है सीबियाई सुशांत के डिटेल पोस्ट मौटम रिपोर्ट उसके पोस्ट मौटम की विडियोग्राफी फॉरन सिक्रिस रिपोर्ट और वस्रा रिपोर्ट ये चार रिपोर्ट से जनके आधार पर अपनी जाज को आगे बढ़ा सकती है सीबियाई के आत्मिश्वास से भरी टीम को पक्का यकीन होने लगा है कि इस मामले को वो मुकाम तक पहुचा कर रहेगी और जल्द ही सुलच जाएगी सुशांत सिंग राजपूत की मौद की मिस्ट्री सीबियाई ने जो प्लाइनिंग की है उससे परत तर परत तस्वीरे हो जाएगी साथ अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर सुशांत सिंग राजपूत केस में सीबियाई की जाज का क्या है ब्लोप्रिंट सुशांत मामले में आज तक के हाथ लगी एक्स्क्लूसिव जानकारी के मुताबिक सीबियाई इस गुत्षी को सुलजाने के लिए चार अस्तर पर काम कर रही है आज हम आपको एक-एक प्लाइन के बारे में बताने जा रहे है सीबियाई का पहला प्लाइन मौकाई वारदात का मौएना सबसे पहले प्लाइन के तहट सीबियाई मौकाई वारदात की परताल कर रही है यानि सुशांत के घर, चट और सोसाइटी का मौएना इस प्लैन के तहट CBI पता लगाएगी कि आखिर 14 जून को क्या हुआ था सुशान की मौत अगर सुसाइड थी तो ये कैसे हुआ था कहां हुआ था सुशान का फंदा कहा था फंदे में सुशान को किसने सबसे पहले देखा फंदे से सुशान की बॉड़ी को किसने उतारा सुशान की लंबाई और फंदे की उचाई में क्या छुपा है राज देखे फॉरंसिक का मेरे हिसाब से इसमें बहुत बड़ा बहुत एहम रोल है जो ये पिठानी और जो वहाँ पे थे उन लोगों ने ये कहा कि उन्होंने मौर्णिंग में जूस पिया था और इसका क्या कहते है नारियल पानी पिया था अब उसके पीने के तुरण बाद उन्होंने फासी ले लिए उनके हिसाब से तो पेट में तो होना चाही था ना उसका तो रौ होना चाही था तो इसलिए क्या रिपोर्ट पे आया है नहीं आया कुछ उन्होंने रिपोर्ट पे नहीं लिखा है लेकिन कहीं बैक अप पेपर में कुछ हो उसके बारे में दूसरी बात की जो जो निशान उनके चेहरे पे हैं मतलब हंदा के अलावा निशान उसका कोई explanation नहीं है CBI इस मामले को सरफ suicide या खुदकुशी के अंगिल से जाच करने के लिए नहीं आई है CBI के जो official हैं जो यहां पहुंचे हैं उनसे मेरी जब भी बात करीन का एक ही line है CBI के सामने इस केस को सुलजाने की सबसे बड़ी चुनाती है CBI का दूसरा प्लाइन घट नास्थल पर मौजूद लोगों के बयान का मिलान दूसरे प्लाइन के तहट CBI जो कुछ करने जा रही है उसे भी आपको बता देते हैं इसके तहट CBI पता लगाएगी कि सुशान के घर में कौन-कौन था घर में मौजूद सभी लोगों के बयान का मिलान करेगी कि सबकी बातों का लाइन लेंद क्या है अगर बयान में विरोधा भास हुआ तो दो लोगों को बिठा कर पूछ ताच की जाएगी CBI इस मामले में विज्ञान की कसोटी के जरिये भी केस को सुलझाने की तयारी कर रही है CBI का तीसरा प्लान सभी साक्षों की विज्ञानिक जाँज सुशान की मौत का मामला इतना पुराना हो चुका है कि करीब सतर दिन बाद इस केस में सचाई तक पहुचना बहुत आसान नहीं होगा इसलिए CBI वैज्ञानिक जाँज पर ज्यादा जोर दे सकती है इसके तहर चार एहम रिपोर्ट हैं जिन पर CBI की नजर है यह हैं फॉरंसिक रिपोर्ट, पोस्टमार्टम की वीडियोक्राफी, पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट और विस्रा रिपोर्ट फॉरंसिक और विस्रा रिपोर्ट को CBI डॉक्टर सुधीर गुपता को भेजेगी विसरा रिपोर्ट से पता चलेगा कि कहीं सुशान्त को कोई जहरीला सामान तो खाने में नहीं दिया गया था साथ ही ये भी पता चलेगा कि कहीं उनको कोई संदिग्द दवाई तो नहीं दी गई थी CBI Post-Mortem Report को भी देखेगी कि उसमें सभी जानकारी सही तरीके से दी गई है या नहीं ये भी जाच करेगी कि Post-Mortem Report में मौत और सक्म की जानकारी सही तरीके से दी गई है या नहीं CBI इसलिए कपूर अस्पताल के उन डॉक्टरों से भी पूछताज करेगी जिन्होंने पोस्ट मॉटम किया था खास बात ये है कि इस मामले में पोस्ट मॉटम रिपोर्ट पर पहले ही सवाल उठ चुका है CBI के तीसरे प्लाइन में इसी पर ज्यादा जोर है ताकि जाच के नतीजे पर कोई सवाल न उठा सके और कोड की तहलीज पर टिक सके इसके तहट सभी के बयान को वैज्यानिक जाच से मिलान कराए जाएगा CBI के रडार पर मुंबई पुलिस भी है मुंबई पुलिस इस मामले में नहीं चाहती थी कि CBI जाच हो ऐसे में इस केस को मुकाम तक पहुचानी के लिए CBI का चौथा प्लाइन भी है CBI का चौथा प्लाइन मुंबई पुलिस की तफ्तीश की भी जाच अपने चौथे प्लाइन के तहट CBI मुंबई पुलिस की तफ्तीश की भी जांच करेगी CBI पता लगाएगी कि आखिर मुंबई पुलिस खुदकुर्शी के नतीजे तक कैसे पहुंची उस सवाल का भी CBI पता लगाएगी कि क्या पोस्मार्टम रिपोर्ट सही तरीके से की गई आखिर मुंबई पुलिस पहले दिन से ही मामले में लीपा पोती कर रही है